पुरुषार्थ पूरे हिंदी भासी छेतर है या जहां जहां इस पुरुष को बोला जाता है वहां उनके मन मस्तिक्स में ये डाला गया है कि जो पुरुष यानि के मेल है पुरुष जो शब्द है वो मेल के लिए है मेल ही पुरुष है यानि के जो नर है जो मनुष्य में जो आदमी है वो प जो तागत है और जो उसकी मेहनत है उसको पुरुशार्थ करके बोला जाता है कहीं कहा जाता है कि पुरुशार्थ कीजिए यानि कि मेहनत कीजिए ऐसा करके बोला जाता है ये अगर पुरुशार्थ करते हैं तो महिला क्या करती है यानि महिला अगर मेहनत करेंगी अगर कोई नारी मेहनत करेंगी तो उसे क्या बोलेंगे नारी शार्थ या महिला स्वार्थ यानि पुरुस के अगेंश्ट में कोई शब्द दूसरा नहीं है ये जो पुरुस पुर्धान माज़िकता बनाई गई यानि पुरुस को ये बताया गया कि पुरुस ही मेल है ये शब्द पाली में कहीं नहीं मिलता पाली में बाद में इसको कहीं मेल से जोड़ने की कोशिस की गई मगर ऐसा संबब हो नहीं पाया क्योंकि जो एक पुरिस दम सार्थी करके जो रतनत्य में त्री रतन में जो शब्द आता है पुरिस दम सार्थी इसमें शे शब्द नहीं है शटकॉन वाला शे नहीं है पुरिस बोलते हैं पुरिस दम सार्थी इसका मतलब यह होता है कि जो पुरिस है यानि कि जो व्यक्ति ह चाहे वो महिला है चाहे वो नर है या नारी है महिला है या आदमी है अगर वो महिला है नर है नारी है कोई भी है वो पुरिस है उसको दमन करना है उसको दमन करना है और उसके सार्थिय है भगनवान बुद्ध यानि भगनवान बुद्ध ने अपनी बात में कहीं ये नहीं कह कि वो पुरिस का दम सार्थी करेंगे, यानि पुरिस को ही राग दे से दूर करेंगे, वहाँ व्यक्ति है, तो इससे ये सिद्ध होता है कि पुरिस का जो मतलब है वो व्यक्ति वाचक है, दोनों के लिए आता है, इसकी आगे हम आगे और भी देखेंगे पाली में, तो पाली तो इस सादक को बाद में ऐसा माना गया कि यह जो नर खोर हैं या जो आदम को खाते हम या जो आदम खोर उनको कहने की कोशिश की गई बैसिकली यह मानसिक्ता यहाँ क्योंकि यह महिला प्रधान देश था और यहाँ पे नारी पालक थी नारी सबको पालती थी और उस मानसिक्ता को बाहर की लोगों ने बदलने कुछ की और वो यहां के बदली मानसिक्ता मानसिक्ता बदलने कारण ही यहां जो यह पुरिस सब्द है उसको उन्होंने अपनी तरफ खीच लिया और उसको मेल से बना दिया, नर से बना दिया और पुरिस से बना दिया एक सब्द और है जो है पुरिस मेद पुरिस मेद का मतलब है पुरिस मेद को उन्होंने कहा कि ये नर बली है ये माना बली है बेसिकल ये माना बली है पुरिस मेद का मतलब जो यग होते थे पहले पुरिस मेद जिसमें आदमी या औरत, क्योंकि औरत भी अगर उसमें काटी जाती है, मारी जाती है तो उसको नारी मेद नहीं लिखाए कहीं, वो पुरिस मेद है एक सब्द और है जो आपने ध्यान से सुना होगा, उसका नाम है पुरिसकार ये जो पुरुषकार सब्द है आपने सुना होगा और पुरुषकार तो आजकल बहुत चलता है आपको पुरुषकार मिला क्या आपने कोई पुरुषकार लिया क्या ये जो पुरुषकार सब्द है ये पुरुषकार सब्द पुरुष से बना हुआ है और इससे जो पुरु नर्व नारी वाचक नहीं है, दोनों गली आता है, पुरिस का मतलब मनुष से होता है, हाला कि पाली की बात की भासा में इसको नर्व से कंपेर करने की, आदमी से कंपेर करने की कोशिस की गई है, एक बात पाली का जो ध्यान करते हैं, अधन करते हैं, और जो वेपसना में जा प्रमाल्षा लेकर गोमता है कि जितने भी नर हैं वो सब नारी है जितने भी आदमी हैं वो सब महिला है जितने भी मेल हैं वो सब फीमेल है अगर आप अपनी सर्ट के बटन खोलेंगे और सर्ट के बटन खोलके सीसे में जाके देखेंगे तो आपके सरीर की दचना ये बताएगी कि बच्चे को फीट कराने का, बच्चे को दूद पलाने के जो ओर्गंस होते हैं, जो तंत्र होते हैं, जो प्रकती ने ओर्गंस बनाए हुए हैं, वो नर के अंदर भी होते हैं, और वो मादा के अंदर भी होते हैं, यानि नारी के अंदर भी होते हैं, इससे ये बात तेह हो अन्य था ऐसा नहीं होता कि नर के अंदर बच्चे को फीड करने वाले दूद पलाने वाले औरगन होते बेसक वो इनेक्टिव हैं मगर जो डॉक्टर हैं जो चिकिस्थक हैं जो सरजन हैं वो नर का नारी और नारी का नर बना देते हैं जब उन फाइलों को वो एक्टिवेट कर देते हैं जैसे किसी नर को नारी बनाना है तो उसको वो जो नारी वाली फाइले हैं यो सौफ्ट उसके गुण होते हैं उनको एक्टिवेट करने के हार्मोंस देते हैं जिससे वो एक्टिवेट होना शुरू हो जाते हैं और वो नर नारी बन जाता है, ऐसे नारी नर बन जाते हैं, यह बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है, जो लोग विपस्ना करते हैं, जो लोग विपस्ना जानते हैं, वो इसको समझते हैं और वो इसको बहुत अच्छी तरह से समझते हैं, जानते हैं, धन्यवाद. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो 5 इप हैं कर दो झाल झाल